Hello students, we have read in lesson 9 about some occupations like electrician, plumber, architect, carpenter, mason, blacksmith, goldsmith. Now today we will read remaining part of this chapter. हम इसका बचा हुआ पार्ट पढ़ते हैं। Today we will read some people sell things. इसमें कुछ लोगों के बारे में जो कि सामान बेचते हैं। First is grocer. Grocer means क्या होता है? जो जनरल स्टोर की शॉप पे बैठते हैं ना, जहाँ पर किराना मिलता है, उसे ग्रोसर बोलते हैं, ठीक है। और जो किराने, सॉरी, जो जनरल स्टोर पे बैठते हैं और किराना बेचते हैं वो क्या कहलाते हैं? Grocer. A grocer is the person who sell small household things and food. Grocer एक ऐसा व्यक्ति है जो कि घर की कुछ छोटी मोटी चीज़ें बेचता है और खाना बेचता है, मीन्स किराना देता है, जैसे अनाज देता है, गेहूँ, सॉरी, दाल देता है, चावल देता है, शक्कर देता है, ऐसा फूड आइटम्स बेचता है और कुछ और हाउस होल्ड थिंग्स बेचता है। हाउस होल्ड थिंग्स जैसे कि हम माने यहाँ पर रखा है, देखो ऑयल रखा है, कुछ पोट रखे हैं, वाटर बॉटल रखी हैं, ऐसे सामान जो बेचता है वो होता है ग्रोसर, ठीक है। The next is chemist. Chemist क्या होता है? C H E M I S T, इसको केमिस्ट नहीं पढ़ते, केमिस्ट पढ़ते हैं। केमिस्ट यानी दवा बाज़ार में, जो दवा बाज़ार, केमिस्ट शॉप यानी दवा की दुकान, यहाँ पर जो बेचते हैं केमिस्ट कौन होते हैं? जो दवाइयाँ बेचते हैं। Chemist is the authorised person to sales medicine. Authorised मतलब क्या होता है? जिसको कि अधिकार दिया हुआ होता है, जिसके पास डिग्री होती है, मतलब वो ऐसी पढ़ाई किया हुआ होता है। हर कोई व्यक्ति केमिस्ट नहीं बन सकता है। केमिस्ट के लिए क्या करना पड़ता है? केमिस्ट की वाली स्टडी करनी पड़ती है, पहले अपने को पढ़ाई करनी पड़ती है, फिर हमको एक डिग्री मिलती है, सर्टिफिकेट मिलता है, उसके बाद इस शॉप पे हम बैठ सकते हैं, ठीक है। तो केमिस्ट एक ऐसा ऑथोराइज्ड पर्सन होता है जो कि दवाइयाँ बेचता है। मेडिसिन वाले अंकल को जो शॉप पे बैठते हैं उनको सभी दवाइयों का नाम पता होता है, उन्हें पता होता है कि कौन सी दवाई किस बीमारी में लेनी चाहिए। तो वो क्या होते हैं, वो एक ऑथोराइज्ड पर्सन होते हैं, मतलब उनके पास उससे रिलेटेड सारी नॉलेज होती है, उसे बोलते हैं chemist. Okay, the next person is florist. Florist क्या होगा? Florist is the person who sells and arrange plucked flowers. Means florist एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि बेचता है और अरेंज करता है, मीन्स जमाता है। प्लक्ड फ्लावर, टूटे हुए फूलों को, टूटे हुए फूलों को जमाता है, मीन्स उनकी कोई कुछ गुलदस्ता बनाता है, उनसे फ्लावर बनाता है, फ्लावर पॉट बनाता है और उनको बेचता है, ठीक है। The next is baker. Baker क्या होता है? Baker is the person who bakes and sells bread, biscuits and cakes. Baker एक ऐसा व्यक्ति है जो कि बेक करता है, मीन्स पकाता है। क्या पकाता है? और सेल्स बेचता है। क्या क्या बनाता है और क्या बेचता है? ब्रेड बनाता है, बिस्किट बनाता है और केक बनाकर बेचता है, वो क्या कहलाता है? बेकर। और बेकर की जो शॉप होती है वो क्या कहलाती है? बेकरी, ठीक है। ये बेकरी की शॉप होती है, उन पर जो बैठते हैं और जो बनाते हैं वो कहलाते हैं baker. The next is green grocer. Green grocer means नाम से ही समझ में आ रहा है, green grocer is the person who sells green vegetables and fruits. जो कि सब्जियां, हरी सब्जियां और फल बेचते हैं वो क्या कहलाते हैं? Green grocer. Okay, the next है other people who work for us. अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारे लिए काम करते हैं, मीन्स हम उनसे हमारा काम करवाते हैं और बदले में उनको मनी देते हैं, तो ये हमारी हेल्प करते हैं, ये हमारे हेल्पर हैं और ये हमारे लिए काम करते हैं। जैसे वॉशरमैन। वॉशरमैन क्या होते हैं? अब washerman is the person who washes our clothes. हम हमारे कपड़े वॉशरमैन को दे के आते हैं, मीन्स धोबी, उसको कपड़े दे के आते हैं, वो कपड़े वॉश करते हैं, फिर उसको आयरन करते हैं, अच्छे से प्रेस करते हैं। तो वॉशरमैन एक ऐसे व्यक्ति है जो कि हमारे कपड़े धोता है। The next is cobbler. Cobbler कौन होते हैं? A cobbler is the person who mends our shoes, जो हमारे जूतों को ठीक करते हैं। जब हमारे जूते टूट जाते हैं या कट जाते हैं, फट जाते हैं, तो हम मोची के पास जाकर उसको सिलवाते हैं ना, तो कॉबलर मीन्स मोची। तो cobbler is the person who mends our shoes, जो हमारे शूज़ को मरम्मत करते हैं। The next is mechanic. Mechanic क्या है? A mechanic is a skilled person who repairs machinery and vehicles. Mechanic ऐसा व्यक्ति होता है, स्किल्ड यानी कि उसको वो चीज़ें आती है, उसे ठीक करना आता है, वो उसके बारे में सारी नॉलेज रखता है, ठीक है। तो जानकार व्यक्ति है, वो एक ऐसा स्किल्ड पर्सन है वो रिपेयर, जो कि रिपेयर करता है, सुधारता है मशीनों को एंड व्हीकल्स और गाड़ियों को सुधारता है, मशीनों को ठीक करता है, वो होता है mechanic. The next is postman. A postman is a person who delivers letters and parcels etcetera. और पोस्टमैन एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि लेटर को डिलीवर करता है और पार्सल, लेटर और पार्सल को डिलीवर करता है। लेटर्स आप समझते हैं, पार्सल मीन्स कोई भी ज़रूरी सामान हमें एक जगह से दूसरी जगह भेजना है तो वो भी पोस्टमैन हमारा एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है। The next is farmer. Farmer is the person who grow crops, जो कि फसल उगाता है वो होता है फार्मर। ग्रो मीन्स बढ़ाना, क्रॉप्स यानी फसल, जो फसल बढ़ाता है या फसल को उगाता है वो फार्मर होता है। The next is doctor. A doctor is the person who treats patients, जो मरीजों का इलाज करते हैं वो डॉक्टर होते हैं। The teacher. A teacher is a person who teaches students how to read and write. Teacher एक ऐसा पर्सन होता है who teaches student, जो कि बच्चों को पढ़ाता है, how to read, कैसे पढ़ते हैं सिखाता है। क्या टीच करता है वो बच्चों को, क्या टीच करता है कि कैसे पढ़ते हैं और किस तरीके से लिखते हैं, बच्चों को पढ़ना और लिखना सिखाता है। The next is barber. Barber means क्या होता है? नाई।
A barber is a person who cuts hair and shaves और ट्रिम्स the beards. Barber एक ऐसा व्यक्ति होता है who cuts जो कि काटता है, हेयर बाल काटता है, शेव यानी आपकी पूरी शेव करता है, दाढ़ी बनाता है, एंड ट्रिम the beards और बियर्ड्स, बियर्ड मीन्स दाढ़ी, दाढ़ी को ट्रिम करता है मीन्स अच्छे से सेट करता है। तो ये शेव करता है आपका और अच्छे से आपकी बियर्ड्स यानी आपकी दाढ़ी को ट्रिम करता है, ट्रिमिंग करता है मीन्स सेट करता है, ठीक है, बार्बर। The next person है policeman. Policeman is a male member of a police force. Police force का यह एक male member, member male member means क्या होता है, पुरुष व्यक्ति है। पुलिसमैन क्या होगा, और जो पुलिस मैन होगा वो क्या, मैन मीन्स क्या होता है, आदमी, तो ये क्या होगा, पुलिस का मेल मेंबर होता है। वो कैचेस the thieves, जो कि चोरों को पकड़ता है, and maintains law and order, और लॉ कानून और सारे ऑर्डर को मेंटेन करके रखता है, मीन्स कोई भी जगह चोरी डकैती नहीं होने देते हैं, वो होता है policeman. The next is fire fighter. A fire fighter is a person who put off fire, जो कि आग बुझाने में हमारी हेल्प करता है और जो आग बुझाता है वह है फायर फाइटर। The next है people who make us happy by the things they do. अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमें खुश करते हैं by the things they do, उन चीज़ों से जो कि वो करते हैं उनसे वो हमें हैप्पी करते हैं। वो क्या, कौन कौन से पीपल हुए? फर्स्ट है musician. A musician is a person who plays musical instrument and compose music. Means musician एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाता है और म्यूजिक को कंपोज करता है। कंपोज करना मीन्स वो राग बनाता है, वो बताता है किस तरीके से हमको गाने को गाना है, कंपोज करता है। Then singer and dancer. A singer is a person who sings. Singer एक ऐसा व्यक्ति है जो गाना गाता है। And a dancer is a person who dance. Dancer एक ऐसा व्यक्ति है जो कि डांस करता है। The next is writer. Writer is a person who write books and stories. Writer एक ऐसा व्यक्ति है जो कि स्टोरीज और बुक्स को लिखता है। And the last is actor. Actor, an actor is the person who acts in plays, TV shows, movies etcetera. Actor एक ऐसा व्यक्ति है जो कि एक्टिंग करता है प्लेज में, यानी किसी कोई भी एक स्टोरी है या कोई भी नाटक है उसमें, टीवी शोज़ में या किसी मूवी में वो प्ले करता है। Okay, the next is next every person does a job to earn his living.
हर व्यक्ति काम करता है अपने जीवन में कमाने के लिए। We must respect them and their occupations. We must respect them, हमें उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए, हमें उनका आदर करना चाहिए। एंड their occupations, और उनके रोज़गार की भी हमें रेस्पेक्ट करनी चाहिए। द नेक्स्ट फैक्ट फाइल है, we can not do all the work by ourselves. हम कोई भी काम स्वयं से, सारे काम हम खुद से नहीं कर सकते हैं। Scientist do research and discover new things and information for the benefit of society. एक साइंटिस्ट एक ऐसा व्यक्ति होते हैं जो कि खोज करते हैं, नई नई चीज़ों के बारे में ढूंढते हैं और उनकी खोज करते हैं और नई सूचनाओं को हमें हमारी सोसाइटी में लाभ पहुंचाने के लिए, हमारे समाज को, हमारे देश को लाभ पहुंचाने के लिए वह नई नई सूचनाएं हमें देते हैं, बताते हैं। Then things to remember, different people do different kinds of work. अलग अलग तरह के लोग अलग अलग काम करते हैं। Any job that help to earn money is called an occupation. कोई भी काम जिससे कि जो हमारी किसी भी पैसे को कमाने में हेल्प करता है वह काम क्या कहलाता है? ऑक्यूपेशन मीन्स रोजगार कहलाता है। Students, here your chapter has been finished and I think you understand it. Thank you.